palmistry की एक और reading जिसमें हम 44 ईयर ओल्ड व्यक्ति हैं, उनका हाथ देख रहे हैं। इनके हाथ पे मैं जो भी चीज़ें मुझे दिखाई देंगी, जैसे तो क्वेश्चंस तो सभी के होते हैं, मनी, पोजेशंस, फैमिली लाइफ और हेल्थ, इन सब चीज़ों के बारे में होते हैं, तो इन्हीं सब चीज़ों पे हम कंसंट्रेट करेंगे। आ, हाथ की जो बनावट होती है वो काफ़ी मैटर करती है। हाथ की बनावट का मतलब होता है जो फिंगर्स, फिंगर्स की शेप, साइज़, कितना, कितनी स्ट्रॉन्ग बोन्स हैं और कितनी गद्देदार इलाके हैं आपके हाथ पे, ये देखिए मैटर करता है। ज़्यादातर केसेस में कहा जाता है कि अगर आपका हाथ गठीला टाइप का हो, गठीला का मतलब होता है मोटी बोन्स फिंगर्स एंड palm के अंदर, और बोन्स के साथ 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 आपकी अगर ये जो गद्देदार है तो इसको एक अच्छा साइन माना गया है। और इसको जो माना गया है ये आप ये मान के चलिए कि लाइफ के हर एक एस्पेक्ट को ये टच टच अपॉन कर देता है। जब हाथ में एक स्ट्रेंथ होती है तो ऑटोमेटिकली ऐसे व्यक्ति की स्ट्रेंथ दिखाई देती है लाइफ के अंदर। लाइफ के अंदर लाइफ के इवेंट्स को ज़्यादा बेटर वे में मैनेज कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, वो इन चीज़ों से बेसिकली दिखाई देता है। और मतलब कि जो कमज़ोर हाथ होगा, मैं बस एक, एक एग्जाम्पल के रूप में आपको समझा रहा हूँ। सपोज़ कीजिए कि हाथ बहुत ही कमज़ोर टाइप का है, तो उसके हाथ पे कमज़ोरी हर डायरेक्शन में दिखाई देगी। जो लोग उसके अंडर में काम कर रहे होंगे उस पर कंट्रोल नहीं होगा, पैसे पे कंट्रोल नहीं होगा, सिचुएशन पे कंट्रोल नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे रिवर्स है, यहाँ पे व्यक्ति का जो कंट्रोल होगा सिचुएशन पे, बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी आ जाएगी तो ये व्यक्ति आराम से उसको फेस करके आगे बढ़ जाएगा। इसके पीछे रीजंस हैं कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ। ऐसा ऐसी जो भी बातें मैंने बिना पॉइंटिंग आउट के मैं बताऊंगा उसको आप मत मानिएगा, आप उसी बात को मानिएगा जो मैं एक स्पेसिफिक इंडिकेशंस दे के बताता हूँ। तो मैंने बात की है सबसे पहले एक स्ट्रक्चर की। स्ट्रक्चर की बात मैंने की है कि जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर्ड hand है, अगर वो गरीब परिवार में भी पैदा होगा तो वो वो कंपेरेटिवली एक बेटर पोजीशन में आ जाएगा as life is going on, ठीक है। और अगर एक व्यक्ति का हाथ बहुत कमज़ोर है, मतलब बोनी बोनी टाइप का हाथ है, जहाँ पे जब आप हाथ पकड़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि बोन्स को पकड़ रहे हैं, तब वहाँ पे वैसा व्यक्ति, और हाथ में भी वैसे कमज़ोरी अगर रहेगी, उन बोन्स में भी कमज़ोरी अगर रहेगी, तो ऑटोमेटिकली वो अगर अच्छे बड़े परिवार में भी पैदा होएगा तब भी वो अंदर से महसूस करेगा कि कहीं ना कहीं वीकनेस महसूस करेगा। तो इस रूप में एक स्ट्रॉन्ग हाथ पे कम अच्छी रेखाएं भी ज़्यादा अच्छा बेटर रिजल्ट देती हैं, ये बेसिकली कहा जाता है। अब एक एक करके मैं तो एक्सप्लेन करता हूँ आपकी आ, जो ज़्यादातर लोग जानना चाहते हैं, जैसे पैसे की रेखा के बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है, एक मनी ट्रायंगल टाइप का फॉर्मेशन हो जाती है, इसके बारे में जानना चाहते हैं, तो ऐसी सब चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं। लेकिन मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ कि पैसे की रेखा तो पैसा बताती ही है।
लेकिन आप सरप्राइज़ होंगे कि आपकी दिल की रेखा भी पैसा बता सकती है। देखिए, इस पर आपको सरप्राइज़ होगा और ये बहुत अच्छा इंडिकेशन माना जाता है मनी से रिलेटेड। देखिए, मनी से रिलेटेड कहा जाता है कि ये शनि का इलाका पैसे से कंसर्निंग होता है, ठीक है? और पैसा, पोजेशंस, वेल्थ, फैमिली लाइफ और मतलब कि इसमें विजडम भी आ जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आ जाता है, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। तो अगर आपकी दिल की रेखा कहीं ना कहीं शनि के नीचे जाके एंड हो जाएगी, ये शनि के नीचे एब्सोल्युटली शनि के नीचे आके एंड होती है। कईयों की क्या होती है कि थोड़ी सी आगे की तरफ निकल जाती है, पता ही नहीं लगता कि वो जुपिटर पे है, गुरु पर्वत पे है, शनि पे है, मतलब कि वो इस टाइप से हो जाती है। लेकिन यहाँ पे क्लियर कट वे में सीधे के सीधे शनि पे ही जाके एंड हुई है। तो ऐसा जो व्यक्ति होता है रिस्पॉन्सिबल हो जाता है, क्योंकि शनि मनी मैनेजमेंट के लिए होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए होता है, विजडम के लिए होता है। और दिल कहाँ पे एंगल करा है? शनि पे। और शनि पे ये ये यही सब चीज़ें हैं जो मैंने अभी अभी आपको बताई हैं। तो ऐसा व्यक्ति के लिए पैसा प्रायोरिटी बन जाता है, मटेरियलिस्टिक व्यक्ति होता है। सुनने में व्यक्ति मटेरियलिस्टिक जब हम कहते हैं तो थोड़ा सा नेगेटिव लोग सोचते हैं होता है, लेकिन मेरे हिसाब से ये पॉजिटिव है। और जो मटेरियलिस्टिक व्यक्ति होगा, क्योंकि उसके पास पैसा होगा, तो ऐसा ही व्यक्ति ज़्यादा दान भी दे सकता है। You will be surprise कि देखिए, कोई व्यक्ति हो कि दिल की रेखा ज़्यादा लंबी हो जाएगी और बहुत ही इमोशनल हो जाएंगे, बहुत ही सेंसिटिव हो जाएंगे, बहुत ही आइडियलिस्टिक हो जाएंगे, लेकिन जब इनके पास पैसा ही नहीं होगा तो ये पैसा क्या देंगे? तो पैसा तो वही दान में दे पाएगा जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा। तो ऐसे लोगों के पास ज़्यादा पैसा होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। चांसेस, हम हाथ पे केवल चांसेस एंड पॉसिबिलिटीज़ देख सकते हैं। अगर आप ये मुझसे कहेंगे कि इक्वेट करो कि मेरे हाथ पे मैं मल्टी मिलियनेयर है, ये सब चीज़ें बन जाऊंगा, तो मैं ये सब चीज़ें नहीं बता सकता हूँ। हाँ, ये हाथ में बहुत ही अच्छी पॉसिबिलिटीज़ दिखाई दे रही हैं, तो the chances are very very good, लेकिन अमाउंट कभी भी किसी भी हाथ पे नहीं लिखा गया है। तो जब मैं लोगों के हाथ देखता हूँ तो उस कैटेगरीज में अगर मैं अच्छे हाथों की कैटेगरीज में किसी हाथ को रखूँगा तो इस हाथ को बहुत ही टॉप कैटेगरी में बेसिकली मैं रखूँगा कि यहाँ पे टॉप कैटेगरी के पॉसिबिलिटीज़ अराइज करती हैं। जो भी व्यक्ति चाहेगा, जो चाहेगा वो उसके बनने के चांसेस इस व्यक्ति के बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ये राइट hand बेसिकली बता रहा है और ये दिल की रेखा सबसे ज़्यादा बताती है। अब दिल की रेखा पे क्या होता है कि आप एक चीज़ सोच के भी देखिए कि कई बार हम जो होते हैं वो स्ट्रेस एंड एंजाइटी में आ जाते हैं, और जब एक अपॉर्चुनिटी आती है और अगर हम स्ट्रेस एंड एंजाइटी में अगर आ जाएंगे तो क्या होगा कि वो हम काम को अवेल नहीं कर पाएंगे, हम यूज़ नहीं कर पाएंगे, वो काम कर नहीं पाएंगे।
लेकिन ये वाला जो व्यक्ति है, इसके दिल की रेखा परफेक्ट है, ऑलमोस्ट परफेक्ट है। परफेक्ट वो वाली दिल की रेखा होती है जब जिसमें कोई ब्रेक व्रेक नहीं हो। कईयों की ऐसी अनक्लियर टाइप की दिल की रेखा होती है, कईयों में आइलैंड भी होते हैं, कईयों में ब्रांचेस अच्छी खासी लटकी हुई होती हैं, इस टाइप से लटकी हुई होती हैं। तो इस टाइप की कोई भी और लंबी भी हो जाती है, तो वो सब के सब बेकार इंडिकेशंस होते हैं। यहाँ पे एक सिंपल लुकिंग दिल की रेखा बहुत ही अच्छे सुपर एक्सेलेंट रिजल्ट देती है, क्योंकि ये व्यक्ति की फोकस बनाए रखती है। दिल की रेखा जो सिंपल होती है वो डिटैचमेंट की तरफ लेके जाती है। अब डिटैचमेंट जो शब्द है थोड़ा सा लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं, इस वजह से मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए, डिटैचमेंट का मतलब ये नहीं है कि आपने सब चीज़ें छोड़ के, मोह माया छोड़ के आप हिमालय पर चले गए, उसको डिटैचमेंट नहीं कहते हैं। डिटैचमेंट का मतलब वो है जो भगवत गीता में उसका रियल मीनिंग है। उसका मीनिंग है being in the moment without having expectation of the outcome. तो ये इस मोड में जीता है, इस मोड में जो व्यक्ति जिएगा उसकी पॉसिबिलिटी अच्छी सक्सेस की अराइज हो ही जाएंगी। और ये जितनी भी सब मैं चीज़ें बता रहा हूँ, past, present and the future के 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 रूप में आप अपनी लाइफ से एसोसिएट कर लीजिए। जितनी भी मैंने सब चीज़ें अभी तक बताई, चाहे हाथ के स्ट्रक्चर के बारे में बताई हो, गद्देदार हाथ के बताए, या दिल की रेखा के बारे में बताई हो, या किसी भी चीज़ के बारे में बताई हो, हर चीज़ जो रहती है वो past, present and the future में सेम रहती है। हमारी जो लाइफ होती है एक फ़ोटोकॉपी होती है और फोटोकॉपी की तरह से हो, रिपीट होती रहती है, मतलब कि वो उसकी साइकिल्स होती है वो रिपीट होती रहती है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ आर एक्सेलेंट. अब यहाँ पे एक और चीज़ देखी गई है कि इनकी दिमाग की रेखा और जीवन की रेखा बहुत ही लंबे समय तक जुड़ी हुई है। लोगों की नॉर्मली इतनी ज़्यादा लंबी नहीं जुड़ी रहती है, और हो सकता है कईयों की तो इससे भी ज़्यादा जुड़ी भी हो सकती है, मतलब डिपेंड करता है। कईयों में बीच में गैप होता है, गैप होएगा तो रैश हो जाता है, हल्की सी जुड़ी रहेगी तो जस्ट इन टाइम हो जाता है व्यक्ति। लेकिन आप क्या हैं, आपकी दोनों रेखाएं बहुत लंबे समय तक जुड़ी हुई हैं। दैट मीन्स कि ऐसा व्यक्ति बहुत कॉशियस हो जाता है, शाय हो जाता है, हार्डवर्किंग हो जाता है, कंटेम्पलेटिंग हो जाता है, कंटेम्पलेट करता है, करता ही रहता है, करूँ नहीं करूँ, करूँ नहीं करूँ, हाथ से अपॉर्चुनिटी निकल जाती है। लेकिन सुनने में बुरा लगता है कि हाथ से अपॉर्चुनिटी निकली, लेकिन मेरे हिसाब से ये एक अच्छा साइन है। देखिए, देखने का नज़रिया है कि आप किस तरह से देखें। होता क्या है कि आप जब अपॉर्चुनिटी लूज़ करेंगे तो you are left with fewer opportunities to work upon. और फ्यूअर अपॉर्चुनिटीज़ पे जब आप करेंगे, काम करेंगे तो उसमें आप एक्सेल करेंगे, और उसमें जब एक्सेल करेंगे तो आपका कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं बचेगा। ऐसे लोगों की इसको हम कहते हैं टॉर्टोइज की स्पीड। इनकी जो स्पीड होती है टॉर्टोइज की स्पीड होती है। अब लेकिन कहा जाता है हेयर एंड टॉर्टोइज की स्टोरी में कौन विन करता है रेस? टॉर्टोइज विन कर, करता है रेस, क्योंकि अल्टीमेटली वो चलता हुआ चला जाता है। तो ऐसे लोग कंसिस्टेंटली चलते हुए चले जाते हैं, कॉशियस, शाय, हार्डवर्किंग, कंटेम्पलेटिंग, और अल्टीमेटली ये सक्सेस अचीव कर लेते हैं। Initial portion of their life में ऐसा उन्हें अपीयर होएगा कि लोग आगे निकल गए हैं, लेकिन over a period of time ये कैच कर ही लेते हैं उनको। और ओवर स्पीड करके मतलब कि या तो 35 के बाद या 44 के बाद ये इनकी स्पीड और तेज हो जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि 35 से पहले कोई सक्सेस नहीं है, क्योंकि हाथ अच्छा है, सब चीज़ें अच्छी हैं, तो ये 35 से भी पहले सक्सेस है। लेकिन ज़्यादा बेटर जो सक्सेस आता है, मैं कहूँगा 35 या 44 के बाद और ज़्यादा स्पीड बेसिकली ज़्यादा होती है। तो ये, ये एक अच्छा इंडिकेशन, बहुत ही सिंपल लुकिंग दिमाग की रेखा है, ठीक है। अर्लियर पोर्शन जो 18 19 20 साल पे एक आइलैंड टाइप का फॉर्मेशन होता है, तो, तो उस समय पे थोड़ी बहुत या तो दिमाग या हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से परेशानी रही होगी, लेकिन बाकी हाथ पे तो बहुत ही अच्छा साफ सुथरा हाथ है। तो ये एक अच्छी पॉसिबिलिटीज़ अराइज करता है कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, दिमाग की क्लैरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए, दिमाग की रेखा आपकी इंटेलिजेंस की रेखा नहीं है। लोग तो यही सोचते हैं इंटेलिजेंस की रेखा है। इंटेलिजेंस की ये वाली रेखा है जो बुध की तरफ जा रही है। तो दोनों में अंतर है। सोच, दिमाग की रेखा सोच, mental strength, mental weakness, mental inclinations को बताती है। मेंटल स्ट्रेंथ भी इंटेलिजेंस नहीं होती है। तो एक सिंपल लुकिंग दिमाग की रेखा एक मेंटल क्लैरिटी लेके आ जाती है और थोड़ा सा माइनर, बहुत ही हल्का सा नीचे की तरफ झुकी हुई है, तो वो हल्की सी कल्पनाएं भी दे देती है। तो कल्पनाएं भी होनी चाहिए किसी भी बिजनेसमैन में या सर्विसमैन में, ये कल्पनाएं भी होनी चाहिए। उस रूप में ये अच्छा साइन है। एक बैलेंस पर्सनैलिटी है। देखिए, बैलेंस पर्सनैलिटी के पास ही लोग व्यक्ति आते हैं, एक अनबैलेंस पर्सनैलिटी के पास कोई नहीं आना चाहेगा। दूसरा एक चीज़ ये भी है कि इनकी जो शुक्र का पर्वत अच्छा गद्देदार दिखाई देता है, एक अच्छा गद्देदार दिखाई दे रहा है। शुक्र को कहा, क्या कहा गया है ज्योग्राफी के अंदर, दो शब्दों में डिस्क्राइब किया गया है। डेंस प्लैनेट है, वार्म प्लैनेट है। डेंस का मतलब होता है डेंसिटी और डेंसिटी का मतलब होता है energy, stamina, vitality, desires, beauty, grace. ये सब की सब चीज़ें आपकी लाइफ में हैं। मतलब ये you are born with these particular qualities, और इसी की वजह से आ, जो जिसके बाद जो ज़्यादा डिज़ायर्स होंगे उसके सक्सेस के पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हो जाती हैं। अब ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वीनस अगर अच्छा गद्देदार होगा तो सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन हम प्रोबेबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं। प्रोबेबिलिटी इनकी सक्सेस इस वजह से होती है क्योंकि एक law of probability of success होता है। वो कहते हैं कि कौन व्यक्ति ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, जो जितनी बार कोशिश करेगा। तो ऐसा व्यक्ति बार बार कोशिश करता है। देखिए, ऐसा व्यक्ति सपोज कीजिए आप एक बार फेल हो गए, दो बार हो गए, तीन बार हो गए, चार पांच बार हो गए, चार पांच बार में एक यंग व्यक्ति भी बैठ जाएगा, वो उठ नहीं पाएगा।
नया काम करने के लिए, लेकिन ये व्यक्ति उठ खड़ा होता है क्योंकि गद्देदार है, एनर्जी है, स्टेमिना है, वाइटैलिटी है, डिज़ायर्स है। तो इस वजह से रिपीटेड फेलियर के बाद भी ऐसे व्यक्ति को सक्सेस मिलता ही मिलता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके हाथ पे फेलियर दिखाई दे रहा है, मैं तो वैसे एक एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ। लेफ्ट hand पे थोड़े बहुत इंडिकेशंस दिखाई देते हैं कि जब आ, पैसे की रेखा जो है थोड़ी बहुत थर्टी फाइव की एज के आसपास आके रुकती है। ये पैसे की रेखा आ रही है और दिमाग की रेखा को जैसे छूने वाली होती है, ये दिमाग की रेखा को जैसे छूने वाली होती है उससे पहले ही ब्रेक हो जाती है। तो एक ब्रेक थोड़ी बहुत प्रॉब्लम से क्या आता है, एक और शुरुआत होती है पैसे की रेखा थर्टी थ्री से लेके थर्टी फाइव तक रहती है, एक थर्टी फोर से लेके एंड लाइफ लॉन्ग बेसिकली रहती है। तो मतलब इस रूप में आपकी चलती है रेखाएं। लेफ्ट hand को भी देखिए कंसिडर किया जाता है। लेफ्ट hand का ऐसा मतलब नहीं है कि ये तो कहा जाता है आपकी वाइफ का हाथ है, आपके लोग कहते हैं कि आपकी वाइफ का हाथ है, आपकी फैमिली का हाथ है, आपके एंसेस्टर्स का हाथ है, पास्ट का हाथ है। मैं कहता हूँ ये दोनों ही हाथ आपके हैं, दोनों ही हाथ को देखना चाहिए, दोनों हाथ सेम हो, मैं लेफ्ट को रीड करूँ राइट को रीड करूँ, ज़्यादा मत सोचिए, दोनों दोनों का आउटकम तो देखिए सेम होने ही वाला है कि अगर दोनों हाथ सेम है और आपके काफ़ी कुछ हाथों में सिमिलरिटी है। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा बहुत आपकी दिल की रेखा पे ये ब्रांचेज आ गए हैं, लेकिन फिर भी मैं ब्रांचेज इतने हैवी ड्यूटी ब्रांचेज नहीं है, बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रांचेज नहीं है, तो ये माइनर डिस्ट्रैक्शंस हैं। लेकिन क्योंकि जो मेन दिल की रेखा परफेक्ट बनी हुई है तो इसका इम्पैक्ट थोड़ा बहुत तो रहेगा, लेकिन ज़्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि ब्रांचेज होने से distractions, falling for temptations, focus lose करना, अपना दिल अलग अलग व्यक्ति अलग अलग जगह पे दे देता है तो और पूरा तरह से कमिट नहीं कर पाता है। लेकिन ये माइनर वे में, बहुत ही माइनर वे में, क्योंकि दिल की रेखा रीजनेबली अच्छी है। अब आते हैं इनकी सूर्य की रेखा पे। ठीक है, ये वाली सूर्य की रेखा जो शुरुआत हुई है करीब थर्टी के आसपास से, थर्टी से लेकर थर्टी फाइव तक रहती है, फिर ब्रेक आ जाता है। थर्टी थ्री एंड हाफ से लेके थर्टी सेवन थर्टी एट तक रहती है, ये भी एंड हो जाती है। फिर थर्टी फाइव से शुरुआत होती है, वो चलती है फिफ्टी थ्री एंड बियॉन्ड तक यहाँ पे चालू रहती है। फिर एक और शुरुआत हो जाती है, ये है फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर के बाद से, और ये लाइफ लॉन्ग रहती है। तो किताबों में तो ये दिखाया गया है जैसे कि एक लंबी सी सूर्य की रेखा है, यहाँ पे age thirty, thirty two, thirty five, forty four, fifty three and beyond. मेरा देखने का तरीका थोड़ा सा अंतर है। मैं कहता हूँ कि सिंपल सी दिखने वाली ये रेखा अपने आप में पूरी है, इसके अलावा अगर हो या नहीं हो ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। सूर्य की रेखा को नेम एंड फेम की कैरियर लाइन भी कहा जाता है, सक्सेस की भी लाइन कहा जाता है, लक लाइन भी कहा जाता है। मैं कहता हूँ कि अगर ये, मैंने उसको थोड़ा सा और एक और शब्द दे दिया, मैं कहा ये आपकी तप की रेखा है, कितना आप अपने अपनी एनर्जी, अपने काम को एनर्जीज दे पा रहे हैं। तो जिसकी स्ट्रॉन्ग रेखा होगी वो उसकी लाइफ में क्लैरिटी रहेगी, देखिए, लोग क्यों नहीं सक्सेसफुल होते हैं? क्योंकि लैक इन क्लैरिटी होता है, उन्हें उनकी डायरेक्शन नहीं दिखाई दे रही है। तो जब रेखा स्ट्रॉन्ग रहेगी तो ऑटोमेटिकली क्या रहेगा कि क्लैरिटी बनी रहेगी और क्लैरिटी होने की वजह से चीज़ें ज़्यादा बेटर हो जाएंगी। यहाँ पे आप ये देखिए कि रेखा काफ़ी कुछ एबसेंट है, बहुत ही हल्की और ना के बराबर है राइट hand पे, तो इसको तो देखिए मैं इग्नोर कर दूंगा। देखिए बहुत ही कमज़ोर कमज़ोर टूटी फूटी हुई चलती तो मैं कहूँगा लैक ऑफ क्लैरिटी, और वो ये वाला समय है जिसमें आप ट्रैवल करें, लेकिन क्योंकि कमज़ोर आपकी रेखा है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, तो मैं इसको अच्छा ही कहूँगा, चाहे यहाँ पे ऑलमोस्ट एब्सेंस है तो एबसेंट ऑफ द लाइन को मैं नेगेटिव साइन नहीं मान के चलता हूँ, ठीक है। दूसरा यह है कि पैसे की भी रेखा कहीं ना कहीं आपकी राइट hand पे यहाँ पे 34 पे ब्रेक हो रहा है, फिर 34 से वापस से स्टार्ट होती है 53 तक एंड 53 एंड बियॉन्ड पे, और रेखा चलती हुई चली जाती है। एक और चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि एक दो रेखाओं से सब चीज़ें वर्क नहीं होती हैं। देखिए एक ओवरऑल व्यू लेना चाहिए हमें हाथ को, ना कि केवल एक रेखा को देख रहे हैं कि ठीक है सूर्य रेखा नहीं दिखाई दी इस दौरान तो आपका करियर चौपट हो गया। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ पे एबसेंट है तो ऐसा कुछ है। हम हमने तो आगे की तरफ यहाँ पे देख लिया है, रीजनेबली अच्छी है, बुध की रेखा अच्छी है, कई सारी और भी ऐसी रेखा अच्छी है, तो मैं सीधे के सीधे सक्सेस कहता हूँ। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लैनेट में से मैं कहता हूँ, एक तो ये मनी ट्रायंगल के बारे में भी बता देता हूँ आपको। ये मनी ट्रायंगल है। अब मनी ट्रायंगल जो है वो एक रीजनेबली स्ट्रॉन्ग आपके हाथ पे मनी ट्रायंगल दिखाई दे रहा है। कई लोगों के हाथों पे ये मनी ट्रायंगल अच्छा नहीं होता है, मतलब टूटी हुई रेखा है, ऐसी खटी टूटी फूटी रेखा है, और व्यक्ति मुझसे आके कहता है देखिए मेरे हाथ पे मनी ट्रायंगल है। अब ये वो मनी ट्रायंगल का कोई मतलब नहीं है, इस टाइप के मनी ट्रायंगल का कोई मतलब नहीं है जब अनक्लियर रेखाओं से बनता है। जब ये काफ़ी कुछ क्लियर रेखाओं से बनता है तो हम जैसे ये वाला रीजनेबली ठीक है, पूरी तरह से नहीं बन रही है लेकिन फिर भी ठीक है, तो जब इस टाइप से बनता है तो हम ये पॉसिबिलिटीज़ बेसिकली इसकी अच्छी कह देते हैं, क्योंकि इसके पीछे रीज़न है। पैसे की रेखा टूटी हुई नहीं है, दैट मीन्स कि स्टेबिलिटी इन मनी। दिमाग की रेखा स्टेबल है 35 से लेकिन बियॉन्ड, तो कहेंगे मेंटल स्टेबिलिटी बनी रहेगी, ठीक है। कुछ समय 35 से पहले ये बैकवर्ड इस टाइप से रेखा गई है तो थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है, यहाँ पे आइलैंड है, लेकिन आगे का समय परफेक्ट है। और बुध की रेखा अच्छी होने से व्यक्ति की अच्छी कम्युनिकेशन एंड कैलकुलेशन होती है, प्रिसिशन होता है, प्रिसाइज होता है, जो वो कम्युनिकेट कर रहा है, जो वो कैलकुलेट कर रहा है, परफेक्ट रहता है। उसे लॉ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मतलब कुछ लर्न करना चाहे तो वो परफेक्ट उसे मालूम रहता है, सब चीज़ें मालूम बेसिकली रहती हैं। तो इस रूप में इसकी बहुत ही हाई इंपॉर्टेंस है बुध की रेखा की। बुध की रेखा आपकी अच्छी रहेगी। आज के समय पे ये लाकर देखिए, ये जो रेखा होती है ये नेटवर्किंग की भी होती है, नेटवर्किंग स्किल की भी होती है। आ, तो जिसके हाथ में अच्छी रेखा होएगी उसकी नेटवर्किंग अच्छी रहेगी। देखिए सक्सेस कौन व्यक्ति पाएगा? जिसकी नेटवर्किंग अच्छी है। ओके, सो इस रूप में हम इसको देखते हैं।
मल्टीपल रूप में इसको बेसिकली देखा जाता है इन रेखाओं को। और आ, जो जिन लोगों के हाथों पे बुध का पर्वत बिगड़ा हुआ रहता है, जैसे बुध के पर्वत पे खूब सारी बिगड़ी हुई रेखाएं, जैसे कई सारे ऐसे क्रिस क्रॉसिंग रेखाएं वगैरह दिखाई देती हैं, मतलब जाल टाइप का बना हुआ रहता है, ऐसे ऐसे बना रहता है, वो मिसकम्युनिकेट एंड मिसकैलकुलेट करता है। आपके हाथ पे तो वो इंडिकेशंस नहीं है, आपके हाथ पे तो एक सिंपल दिखने वाली रेखाएं। अब जैसे ही मैं शब्द कह रहा हूँ सिंपल, आपके दिमाग में यार है सिंपल का मतलब तो सभी के हाथों पे होगा, नहीं, मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है। सिंपल रेखाएं नहीं पाई जाती हैं। तो देखिए देखिए कॉमन हाथों पे और सिंपल डीप एंड क्लियर नहीं पाई जाती हैं, तो आपके हाथ पे सिंपल डीप एंड क्लियर ये वाली रेखाएं हैं, तो ये अच्छे ही रिजल्ट आपकी लाइफ में देके जाएंगी। और इस हाथ पे लेफ्ट hand पे एक ट्रायंगल लाइक फॉर्मेशन पैसे की रेखा पे इस टाइप से दिखाई देता है। ये एज 35 हो गई है, 35 से पहले दिखाई देता है, 29 30 के आसपास दिखाई देता है। तो ट्रायंगल को तो मैं अच्छा कहूँगा, ट्रायंगल तो प्रॉपर्टी संबंधित होता है। नॉर्मली उस एज पे तो व्यक्ति प्रॉपर्टी नहीं खरीदता है या बेचता है, लेकिन आपके हाथ पे ये इंडिकेशन दिखाई दे रहा है। मैं सर्टेन नहीं हूँ कि ऐसा ही होगा आपकी लाइफ में, लेकिन हाँ पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। यही एक ट्रायंगल आपका आपकी लाइफ लाइन पे भी दिखाई देता है। ये थोड़ा सा लेटर पोर्शन ऑफ लाइफ है, 65 एंड बियॉन्ड के आसपास का समय है जब ये दिखाई देता है, दिखाई दे रहा है। एक रेखा आपकी जुपिटर से आ रही है, जुपिटर से आके आपकी लाइफ लाइन में घुस रही है। देखिए ये तो अच्छी रेखा इस वजह से मानी जाती है क्योंकि ये स्पिरिचुअलिटी की भी है, एडमिनिस्ट्रेशन की भी है, रिलीजन की भी है, पॉलिटिक्स की भी है, ऑनर की भी है। जितनी ज़्यादा डीप एंड क्लियर ये रेखा रहती है उतनी अच्छी पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग तो नहीं है लेकिन फिर भी है, तो इसका इम्पैक्ट भी लाइफ में एक अच्छा पॉजिटिव हो सकता है। एक और जो हल्का सा एक लूप लाइक जो स्किन पैटर्न है, लूप लाइक फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, ये वहाँ यहाँ वाले लूप तो कॉमन होते हैं जो third and fourth and second and third पे पाए जाते हैं, लेकिन जो फर्स्ट एंड सेकंड के बीच में पाया जाता है इसे राजा लूप कहते हैं। राजा लूप, राजा लूप जिसके भी हाथ पे होएगा उसके चांसेस देखिए अच्छे होते हैं क्योंकि ये जुपिटर और शनि को ज्वाइन कर रहा है। जैसा शब्द राजा है, राजा कौन लंबे समय तक रूल कर पाएगा? जिसे एडमिनिस्ट्रेशन की जानी, जो जुपिटर को डिपिक्ट करता है, एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग, रिलीजन की अंडरस्टैंडिंग होगी। और शनि क्या है? Money, possessions, wealth, wisdom, responsibility. तो ये दोनों क्वालिटीज़ अगर राजा में है तो चांसेस तो ब्राइटन अप हो जाते हैं। किताबों में तो ये कहा गया कि आपके एंसेस्टर्स राजा है, राजा के नज़दीक होंगे। मैं कहता हूँ कि क्योंकि आपके हाथ पे तो ये आप ही के हाथ पे थोड़ा बहुत बता रहा है। ये थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शंस हो तो डिस्ट्रैक्शंस को हटाइए अपनी लाइफ से, टेम्पटेशंस से दूर रहिए। किसी भी टेम्पटेशन, देखिए टेम्पटेशन किसी भी चीज़ की हो सकती है, चाहे तो रिलेशनशिप की भी हो सकती है, चाहे तो वर्क में भी हो सकती है।
अब हम अपना दिल अपने प्रोफेशन को भी देते हैं तो उसे भी यही हम दिल अगर अलग अलग जगहों पे देंगे तो क्या होगा? तो सब डिवाइड हो जाएगा तो सब डिवीज़न नहीं होना चाहिए। हम एक ही जगह पे एकाग्रचित होएँ तो वो ज़्यादा बेटर है। थोड़ी सी एक रेखा आपकी मंगल से आके इस टाइप से काटती है, आपकी पैसे की एक भी रेखा को काटती है, दिमाग की भी रेखा को तो ये थर्टी फाइव की एज है। तो थोड़ी बहुत ये मेंटल एग्रेशन, मेंटल एगनी वगैरह ये सब चीज़ें आई होंगी, पैसे की बर्बादी है, ये सब चीज़ें आई होंगी थर्टी फाइव की एज के आसपास। चेंज ओवर भी मैंने आपको बता दिया, उस दौरान आया होगा। थोड़ी सी एक मंगल की तरफ से ऐसे करती हुई रेखाएँ दिमाग की रेखा को छू रही हैं तो ये एंगर एंड एग्रेशन की है, क्योंकि मंगल इलाका रेड प्लैनेट है, रेड को एंगर एग्रेशन से कोरिलेट किया जाता है। तो थोड़ा सा इसको ऐसी रेखाएँ अगर ना होती, देखिए ये सब चीज़ तो पास्ट है, ये वाला बेसिकली आपका फ्यूचर है। तो इस वे में इस हाथ में तो ऐसा लग रहा है कि ये दिमाग की रेखा से एक रेखा नीचे जा रही है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि ऐसे दिमाग की रेखा से नीचे जा रही है, क्योंकि मैंने आपको एक और हाथ में ये बताया था कि एक ये नई पैसे की रेखा निकली है, लेकिन इस हाथ में ऐसा लग रहा है कि दिमाग की रेखा से एक ब्रांच नीचे की तरफ मुड़ गई, तो नीचे की तरफ मुड़ने को तो मेंटल डिसअपॉइंटमेंट कहते हैं। और ये एज थर्टी फाइव है तो थर्टी फाइव से तीन चार साल, तीन चार पाँच साल आगे का समय है जिस समय पे ये सिचुएशंस हो सकता है अराइज हुई होंगी। बाकी मैं इस वीडियो को अब एंड कर रहा हूँ, और एंड करने से पहले मैं देख रहा हूँ कि कुछ और मैं इसमें कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। समय तो वैसे आपका अच्छा और ठीक ही रहना चाहिए, जो रहा भी होगा और आगे भी बेसिकली रहेगा। और जैसे ही आप ये देखें कि इस पॉइंट से ही एक वी टाइप का बनता है, पैसे की रेखा और ये सूर्य की रेखा पे, कई बार ये बुध की भी रेखा पे ऐसे बनता है। <coughs> तो इसको अच्छा ही माना जाता है, तो वो व्यक्ति को पैसा भी दिलवाता है और नेम एंड फेम भी दिलवाता है। यहाँ पे अगर एज थर्टी फाइव है तो ये थर्टी फाइव से पहले का समय है पैसे की रेखा पे। ये वाला जो पॉइंट रफली ट्वेंटी नाइन थर्टी की एज के आसपास है, जब से बेटरमेंट भी आया होगा। और आप में इंटेलिजेंस है, जो व्यक्ति इंटेलिजेंट होगा, मेमोरी भी अच्छी है क्योंकि इलाका उभरा हुआ भी है, बुध का इलाका उभरा हुआ भी है, तो मेमोरी वगैरह अच्छी दे सकता है। और बाकी आपके पास सब लोग नज़दीक आना चाहते होंगे क्योंकि शुक्र का उभरा हुआ होने का मतलब ही है कि बहुत ही वार्म पर्सनैलिटी, बहुत ही कॉर्डियल पर्सनैलिटी, तो जो व्यक्ति कॉर्डियल होगा हर व्यक्ति उसके नज़दीक जाएगा। आपके रूम में हीटर होगा तो सबके सब पहुँचेंगे। तो वीनस अपने आप में ही एक वार्म प्लैनेट है, तो ऐसे में ऐसे व्यक्ति में अच्छी वार्मथ रहती है और वार्मथ रहती है तो सब लोग नज़दीक आना चाहेंगे। थोड़ा सा ये ज़्यादा ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ें ख़रीदना या ये सब चीज़ें ख़रीदना, उस सब चीज़ में कि ज़्यादा चले जाते हैं क्योंकि एक्सेसिव चीज़ बेसिकली चीज़ चाहिए। डिज़ायर्स बहुत ही इंटेंस है, जब आती है तो कहीं मुझे चाहिए चाहिए, तो उसमें ओवर स्पेंडिंग हो जाती है। लेकिन एक तरफ मैंने ये भी कहा है आपसे कि आपकी आ, आपकी दिमाग और जीवन की रेखा जुड़ी हुई है, तो बहुत ही कॉशियस भी बनाती है। तो एक तरफ तो डिज़ायर्स बहुत इंटेंस हैं, लेकिन डिज़ायर्स इंटेंस होने के साथ साथ कॉशियस भी है, बहुत एक्सट्रीम कॉशन है एंड सक्सेसफुल hand है। बस इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, bye and take care.